गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा और हम करेंगे worksheet नंबर 33। सब्जेक्ट आपका Social Science है, class 6 है और ये worksheet है 12 फरवरी की। चैप्टर 7 है आवर कंट्री इंडिया। टॉपिक क्या है? फिजिकल डिवीजन। तो स्टूडेंट्स, पिछली worksheet में हमने क्या देखा था कि हमारे इंडिया के, मैंने आप लोगों को बताया है कि डायरेक्शन कैसे बनानी है। सबसे ऊपर लिखेंगे नॉर्थ पेज पे, ठीक है, ये हमारी नॉर्थ डायरेक्शन होती है। ओके, ये हमारी साउथ डायरेक्शन होती है, ये ईस्ट होता है और ये वेस्ट होता है, ठीक है। तो नॉर्थ में मैंने क्या बताया था कि हमारे नॉर्थ में हिमालयाज है। फिर हमने जो नदियाँ थी, नदियों से बहाकर जो प्लेन बने हुए थे वो पढ़ा था कि प्लेन फर्टाइल क्यों है, उपजाऊ क्यों है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी है और जो खेती है वो काफ़ी उपजाऊ है, इसीलिए यहाँ पे ज़्यादा लोग भी रहते हैं। अब आज हम पढ़ेंगे ग्रेट इंडियन डेजर्ट के बारे में। इंडियन डेजर्ट कहाँ है? राजस्थान में, ठीक है। तो अगर हम डायरेक्शन बनाएं तो ये कहाँ पर हो गया? ये वेस्ट में हुआ, एक तरह से नॉर्थ वेस्ट में हो गया, है ना। तो इस तरीके से यहाँ पे बात करेंगे। फिर पेनिनसुलर प्लेटू की बात करेंगे। ये हमारा पेनिनसुलर प्लेटू है पूरा, ठीक है। The great Indian desert lie in the western part of India. ये वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में लाई करता है। It is dry, hot and sandy. ये कैसा है? ड्राई है, गर्म है और रेत से भरा हुआ है। It has a very little vegetation. इसमें भाई पानी ही नहीं है, जहाँ ज़्यादा पानी होता है वहीं पे ज़्यादा वेजिटेशन भी होती है, इसलिए यहाँ पे ज़्यादा पेड़ पौधे नहीं हैं। The peninsular plateau is lies to the south of northern plain. अब देखो, मैं यहाँ पे खड़ी हूँ, मैं यहाँ पर हूँ, ठीक है, और अगर इस साइड आप कहोगे कि यहाँ पे कोई पर्सन खड़ा है बी, यहाँ पे मैं खड़ी हूँ पी पूर्णिमा, ठीक है, यहाँ पे कोई ए, एक पर्सन खड़ा है, तो ये मेरे साउथ में खड़ा है ना, क्योंकि साउथ की डायरेक्शन है, ठीक है ना। तो इसीलिए वो कह रहा है कि जो नॉर्दर्न प्लेन्स हैं उसके साउथ में क्या है? पेनिनसुलर प्लेटू है, ठीक है। It is triangular in shape, ये ट्रायंगुलर है शेप में। Okay, this is a region with a numerous hilly region. यहाँ पे बहुत सारा हिली रीजन है। यहाँ पे अरावली हिल्स हैं, वेस्टर्न घाट्स और सह्याद्री, ठीक है, वेस्टर्न घाट्स ईस्टर्न घाट्स हैं। ओके, वेस्टर्न घाट को सह्याद्री बोलते हैं और ईस्टर्न घाट जो है इसकी ईस्टर्न बाउंड्री को प्रोवाइड करते हैं। The plateau is rich in mineral like coal and iron ore. यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पे जो झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, यहाँ पे कोल और आयरन ओर पाए जाते हैं, ठीक है। टू द वेस्ट, वेस्ट में यहाँ पे वेस्टर्न घाट है एंड द मतलब वेस्टर्न घाट के वेस्ट में, ये वेस्टर्न घाट है, ये ईस्टर्न घाट है, और इसके इधर और इसके इधर, इस वेस्टर्न घाट के वेस्ट में और ईस्टर्न घाट के ईस्ट में क्या है? कोस्टल प्लेन्स हैं, ठीक है। The western coastal plains are very narrow. बहुत जो वेस्टर्न कोस्टल प्लेन है ना काफ़ी नैरो हैं बजाय के ईस्टर्न के, ठीक है। अब जो नदियां हैं, अब मान लो नदी बहा कर आ रही है, नदी यहाँ से बहा कर आ रही है ये नदी, तो यहाँ पे इस साइड गिर रही है, वेस्ट साइड में गिर रही है। ये गंगा नदी इधर आकर गिरती है तो ये ईस्ट साइड में गिरती है। तो इसी तरीके से बहुत सारी ऐसी नदियाँ जो ईस्ट साइड में गिरती हैं।
तो ऐसी नदियाँ कौन कौन सी है? महानदी है, गोदावरी है, कृष्णा है, कावेरी है, ये सारी नदियाँ ईस्ट में आकर गिरती हैं। और इस इस साइड क्या है? बे ऑफ बंगाल है और इस साइड अरेबियन सी है। Okay, then two group of island also form part of Indian, हमारे भारत का एक तो ये है हमारा लक्षद्वीप और ये हमारा अंडमान एंड निकोबार। ठीक है, ये दो ग्रुप ऑफ आइलैंड है हमारे। The Andaman Nicobar lie to the south east of the Indian mainland in the Bay of Bengal. ठीक है, find out the name of the coastal state of India with the help of your family members and teacher. आपको क्या करना है, कोस्टल स्टेट्स के नाम बताने हैं जो भारत के कोस्टल स्टेट्स हैं, यानी कि जो तट तट से लगते हुए स्टेट्स हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे है महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटका है, केरला है, ठीक है, गुजरात है, और इस साइड पे भी हैं आपके तमिलनाडु हो गया, तो ये आपका आंध्र प्रदेश हो गया, उड़ीसा हो गया, ठीक है। तो ये सारे आपको नाम लिख देने हैं। फिर सेकेंड एक्टिविटी क्या है, find out the name of the state where the great Indian desert is located with the help of your family member. तो स्टेट कौन सा है? राजस्थान है। तो इस एक्टिविटी में तो आप लिख देंगे राजस्थान, राजस्थान, ठीक है। सेकेंड एक्टिविटी का आंसर राजस्थान है। फर्स्ट एक्टिविटी मैं अभी आपको करा रही हूँ, एक सेकेंड। तो चलिए ये लिख लेते हैं नाम यहाँ पर। Indian coastal line touches nine states, Gujarat, Maharashtra, Goa, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Odisha, West Bengal और दो union territory Daman and Diu and Puducherry. ठीक है, तो यहाँ से आप अगर ऐसे मैप में से करना स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से गुजरात और इस तरीके से यहाँ तक करते आ जाएंगे तो आपके नौ स्टेट पूरे हो जाएंगे। ओके, अब हमारा पहला क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, dash are the east flowing rivers. कौन कौन सी है ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स? तो आप लिखेंगे यहाँ से महानदी, गोदावरी, कृष्णा एंड कावेरी। ठीक है, ये हमारी ईस्ट फ्लोइंग रिवर है, यहाँ पे आंसर नंबर वन में आ जाएंगी। चारों का नाम लिख देना है आपको। The Lakshadweep island is located in the, Lakshadweep located in the Arabian Sea. यहाँ पे क्या लिखेंगे, इस वाले में अरेबियन, अरेबियन सी लिख देंगे। कौन से का आंसर है ये? टू का। ठीक है, ये सेकंड का आंसर हो गया यहाँ पे। ओके, अरेबियन सी। फिर चलते हैं हम थर्ड पे। There are many hilly region and valley in the, कहाँ पे लिखेंगे, कहाँ पे है हिली रीजन और वैलीज किस में है हमारी? यहाँ पे आप देखेंगे जो हमारा पेनिनसुलर प्लेटू। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे था आंसर, ये रहा यहाँ पे पेनिनसुलर प्लेटू। ठीक है, इसमें क्या है, यहाँ पे हिली रीजन और वैलीज हैं, तो ये लिख देंगे पेनिनसुलर प्लेटू। कौन से में आ जाएगा ये हमारा थर्ड में। ठीक है, थर्ड में आ जाएगा पेनिनसुलर प्लेटू। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे थर्ड में, पेनिनसुलर प्लेटू, ठीक है, ये हो गया। फोर्थ में dash provide the eastern boundary of peninsular plateau, तो यहाँ पे भी यही आंसर इसका, यहाँ पे यहाँ से लिख देना, ठीक है। Dash provide eastern boundary, Eastern Ghat provide, ठीक है, ईस्टर्न घाट यहाँ पे लिख देंगे, Eastern Ghat provide eastern boundary of peninsular plateau, ठीक है। तो पहले में क्या आया, ये नदियाँ सारी की सारी चारों नदियाँ। दूसरे में क्या आया, अरेबियन सी। तीसरे में, तीसरे का आंसर पेनिनसुलर प्लेटू। चौथे में ये हमारा क्या आ जाएगा, चौथे में हम लिखेंगे ईस्टर्न घाट। ओके, तो ये हो गई हमारी आज की worksheet. आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, have a nice day, may God bless you.